तो कमिल्दीब जी और अनिली जी के साथ हम एडवांस एक्सल की कंडिशनल इसक्राइब की टॉपिक है इस टॉपिक हम आज डिसक्स करने बाले हैं तो कमिल्दीब जी क्लास सुरू करते हैं कुछ सेकंड्स जो लोग यूटूब पे हमारी वीडियो को देख रहे हैं इससे में रिक्वेस्ट करोगा कि अगर फरस्ट टाइम आ है तो में चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो अच्छा लगए किजिएगा और वीडियो को पूरा देखिएगा अगर आप चाहते हैं इस सारी वीडियो चाहते हैं आप चाहते हैं अगर आप चाहते हैं मेरे साथ लाइव क्लास जोइन करना जिसे कर रहे हैं इस तरह से लाइव क्ला जोइन करना चाहते हैं तो । इसका लिक मैं इस वीडियो की उसके सब्सक्राइब करना जाते हैं तो कमल दीव जी अभी तक जो हमने फॉर्मेटिंग सिखा वो क्या गरता था है कि हमने सेल को सेलेक्ट किया और यहां से फॉर्मेटिंग अपलाई कर दिया इस अभी सेल के अंदर क्या टाइब किया हुआ यहां यहां पर जैसे यहां पर देखा कि इतनी सेल्स है ने चाहते हुआ था जो फिप्टी से उपर वाले सेल्स हाइलाइट हो यहां कोई बात है नहीं है तो जो मैनुवली एक एक करके हाइलाईट करें तो सच्छा है यह आपने पुरे अले इसे पर दीडिया को सेथे हैं हाइलाइट जीन से घ्लीया ऑपर जिटने पीर देखन जोगे हाइलाइट ही थे नहीं होता है एक से कर देखाराता है ऐसे अने पर फॉर्मेटिंट हो करती है अप्लाई भी करता है और साथ में इस अप्लाई भी करता है अब चलिए देखते हैं कि इस सारे कटेगरी है उसमें पहले कटेगरी हम हाइलाइट सेरी जरू इसको लेते हैं इसमें सबसे पर आता है greater than इसी पर्टिक्लर नंबर से बड़ा तो यहां पर by default 50.5 आ रहा है क्योंकि यह आपका जो है न अब average value लेता है इसको छोड़िए इसके जवब पर अपनी value आप ले सकते हैं जमें 60 देती है इसके बाद यहां जो दिख रहा है यह आपको दिख रहा है कि इसके अगेंस में फॉर्मेटिंग क्या ओना चाहिए default जो है right red है आप इसको yellow कर सकते हो इसको आप green कर सकते हो इसको आप right layer दे फिल्ट कर सकते हो यहां पर different formatting है आप चूज कर सकते हो बटे formatting आप ऐसा लगता है कि यह आपके लायक नहीं है तो यहां custom format पे जाके अपनी फुद की format जैसा आप चाहिए और साप ले सकते हैं और क्या क्या है इसमें एक बार देख लेते हैं अब किसी particular number से बार को highlight करेंगे में greater than यूज करेंगे less than के less than के between those numbers की पीज की value बेट्विन यूज करेंगे बगाने के तरीका है बिल्कुल वही है जो भी स्वाजरे पहले आपके मैंने बताया तो less than, greater than and between में आप number, date and time दाल सकते हैं इसे मालीजी आप चाहते हैं यहां पर अगर मैं December का date डाल जोगा, September मैं चाहता हूँ कि यहां पर 5 September से ओपर का date highlight होगा तो हमें select किया और यहां पर greater than और यहां पर 5 September के date highlight होगे अभी यहां पर year है अगर मैं यहां पर 2021 का, 22-22 का, जो year डालेंगे तो latest year है जो current year चल रहा है, current year डालने में आपको year डालने में जरूरोगा ऐसे time बर भी highlight कर सकते हैं इसके लिए हमें पास equal to होता है, equal to में exact cell value तो यहां पर number हो, text हो, date हो, time हो, कोई भी cell value select कर सकते हैं, और उसको highlight कर देंगे, किसी भी तरह का cell value ठीक है sir? ठीक है sir? लेकिए problem और होती है, हम text में कर देंगे, जिसलिए यहां पर पूजा दिखा, right? तो पूजा को में select किया, तो यह पूजा highlight हुआ, पूजा से, पूजा क्यार सर्मा, पूजा सर्मा highlight नहीं क्योंकि exact cell value highlight करता है, तो इसके लिए हम यहां पर text that contain, text that contain यहां यूज करेंगे है, तो इस content with चलेगा, मतलब कि जो word आप लिखेंगे, इसके अंदर word कहीं भी होगा, तो highlight करेंगे चाहे हो starting में हो, end में हो, या किसी के साथ में हो, इसको highlight करेंगे तो इसको highlight करेंगे ठीक है? तो यहां पर sell the content to use on तो इसके बाद आता है आपका date होगी अब यसे date में आपने क्या किया कि अगर मान लिजी equal to ही कर लिया equal to अगर मान लिजी इसके 8 November या 18 November या 18 November कुछ भी दो देती है 5 September कर देते तो इसके आपका जो date है वो highlight होता है, right तो इक हो fix होता है अगर मान लिजीए कि मुझे कुछ इस तरह से करना है तो अमरा current system date है वो उससे highlight हो तो उसके लिए date offering लेते है date offering में मैंने select कलिया today तो आज की days highlighted है कल मैंने file को लोगा तो 24 तरह लिए बार the tomorrow такой day, during last seven days this way इस तरह से highlight र्टाए सहा an जी सर और यस चेन होता है देट के साल जिसेफ का देट चेन होता न या पर यहांको चेन दिर बजाता है उसके बाद बात करते हैं बढ़के डिप्लिकेट वैल्यू एक सेेल्ग इडिया में अगर आप चाहते हैं कोई नमबर दर वन तो दुब्लिकेट वैलू का इस्तमाल में थीक है ध्यान दिकेगा यहां पर एक कॉलन लिया आप जैसे कि यहां पर उन लिखा तो ठीक है तू लिखा ठीक है जैसे वान लोगा ते दोनों वन हालाइट हो जाएगा है मतलब जोडी ने कि दुबलिकेट दोगा जैसे टाइसे की दूब्लिकेट ऐहां ऐसे कि दुबलिकेट था कि दूबलिबडबर तो फिल्बल एक तो भी हैलाइट का इसे तो तो ऊमने हैलाइट में इसीखा गेटा थे थे लेज्ट थे टाइस कि अध्य जबें पीट्वल ट अब इसमें आता है top button, top button इसमें मुझे top 10 को highlight करना है ठीक है तो यहां से आप जो है top button इसमें आपका 99, 98, 97, 96 ऐसे highlight को इसमें आगा bottom 10 करते हैं यह आपका तो यह आपका bottom 10 हाइलाइट हो जाता है तो bottom 10 यहां highlight को जिता है इसमें आप देखना है top 10 percentage यह bottom 10 percentage यह percentile formula इसमें चलता है तो percentile formula इसमें चलता है बात आदी above average तो selected column है इसका average है 50 है तो 50 से ऊपर जोगा उसको highlight करनेगा अभब average अब यहां पी एक बात आती है अब बात आते है कि कि फॉमेंटिंग लगा हुआ है इसको रिमूव कैसे है तो कली सर्वर्टिंग में यही पी आपको clear rules इंतायर शीट आपको okay ठीक है अब माल लिजिए कि मुझे पता करना है कि एक्टी फोर्ड है या एक्टी सिक्स है इसका position क्या है इस पूरे सेल में highest में है lowest में है अपर में है क्या है तो इस पी बार चार्ट लगाना तो परस्वल नहीं है ना सर्विकि डेटा तो कापी बड़ा है नमारा हरे हम subscribers क्रैका अंजिए थिर्थ हूर चौट नहीं ता इस तरह का पार्टी के निशल प्रकुल अंजिए फिर्थ march ऊंज उपने से यह जीं है कि ऑठी और fifty कितल एकि फोर्लम डश्रीний है इस तरह से क्रोफे है पूर्ण लूर्ण क्लर से हैं कि रिश्र आने अपको बिल्कुम अब इसमें अगला जो कॉप्शिंस आता है तो ठीक है अब इसमें अगला जो कॉप्शिंस आपका आता है किसके क्ताइब में किस तरह के जो किَّ ता थी कॉप्शिंस आपक में आता है कि इसमें के अगला है किसकी बहं अब आर्याया जा 안? इसमें अगला तेन yearला तो अब देह ब canal भी इसमें को निसमें तो डारे को जटा है जहाट फिर लिए उत्तन लोग एसमें इसमें बीटते है। कि अब कि बताना है तो आइकर है जह आपकी मतार से जबिसलिए अबना नो लग देटिक है यह नफीवा इंदूबर जा अपकी पिर हम इस द Valley एक ऐसे निल करते हैं कि अच्किपर dos is अयहाँ पर有沒有 up our earth was परन में फिटी है हॉआ आप दोनों में कॉन जादा है इसको कंपेर करने के सबसे अच्छा है कि आप यहां पे आइकन से इस्तिमाल किये तो बता रहा है कि लोवर है यह हायर है और यह हायर है ठीक है से अभी जो आपके सीखा उसमें हमने बताया है यह चीजी बताए लेकि उनके अलाव भुछ साइ में इस्तिमाः है रही है यह पिया है किसे इसके रूज़ को आपको पैले इन बाकित रहने कि प्रैक्टिस करें यह नहीं है तो कि इसमें फॉर्मुले भी आएगा क्योंकि आपके पास बने बना एक दिशन है तो आप अप्लाइग कर रहें तो आपको पुछ पूर्मुले कर रहें वहीं महीना सब्नुमिल हो तो हाइलाइट करें पर यहां तो नहीं है इस चैक कैसे हो कि नमबर अगर भी इसी में दुब्लिकेट की बात कर दीजिए ना कि हमने यहां पर उखिया हुआ है वान वन वन मैं चाहता है कि पहला आइलाइट नहों फूसरा है इस चाहता है कि अब मैं रिमूफ करूंगा तो कैसे रिमूफ करूंगा दोनों का हाइलाइट हो गया ना सब्सक्राइट है तक हम एंदिफाई कर दिए कि भाई यह फॉस्ट आइम आया था है यह बाज नहीं में फुरी इसको प्रीट करें यह चीजिए जो हम बात करेंगे एडवांस कंडीशन फॉर्मेटिंग में हम बात करेंगे जो कि हम कल आपको सिखाएंगे अभी बेसिक जीओ पर एंटिस कर है फिद कल की क्लास में आपको आएंगे सब्सक्राइब